फ्रेंड्स, आज की इस वीडियो में इस 10 साल पुरानी और 1 लाख किलोमीटर से भी ज़्यादा चली हुई बाइक का Engine Flush करने वाला हूं। चलिए हम लोग देखते हैं कि इसके इंजन के अंदर से क्या-क्या गंदगी और कितनी गंदगी निकलती है। आज बिल्कुल इसे हम लोग छान के देखने वाले हैं कि इसके अंदर से जो बड़ी मात्रा में जो कार्बन डिपॉजिट वगैरह जो गंदगी है वो निकली है कि नहीं निकली है। आज हम लोग छान के इसे देखेंगे। फ्रेंड्स, चैनल पे अभी इस ब्रांड न्यू बाइक का गिव अवे चल रहा है। बाइक कौन सी है, गिव अवे में कैसे पार्टिसिपेट करना और विनर कब अनाउंस होगा, इसके ऊपर हमने डिटेल वीडियो बनाया है। इस वीडियो का लिंक आपको इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन और पिन कमेंट में मिलने वाला है। वीडियो को देख के आप ये जो गिव अवे यहाँ पे जरूर से पार्टिसिपेट कर ले। Hello friends, welcome to MECHANICAL TECH HINDI। Friends, आज की इस वीडियो में आपको इस 10 साल पुरानी बाइक का Engine Flush करके प्रैक्टिकली दिखाऊंगा। देखो, जो बाइक है वो 2012 मॉडल है और आप यहाँ पे मीटर में देख सकते हो, मीटर दिखाई दे रहा है 74,162 किलोमीटर। वैसे इस बाइक का जो ओनर है उसने मुझे बताया कि करीब 3 साल से जो बाइक का मीटर है वो खराब है और डेली का 50 से ज़्यादा का रनिंग है, तो आप मान सकते हो कि जो बाइक है वो आराम से 1 लाख किलोमीटर से भी ज़्यादा चली हुई है। लेकिन बताना चाहूँगा मैं आपको कि इस बाइक का जो इंजन है वो आज तक नहीं खुला है। हाफ इंजन, फुल इंजन, कोई भी काम आज तक नहीं हुआ, ना ही एक बार भी इस बाइक का जो Engine Flush है वो हुआ है। तो ये बहुत ही इंटरेस्टिंग होगा कि एक बाइक जो कि 10 साल पुरानी है और 1 लाख किलोमीटर ज़्यादा चली हुई है, तो जब हम लोग उसका Engine Flush करेंगे तो देखेंगे कि क्या सच में जो हम बाइक या स्कूटर में Engine Flush करते हैं वो कामयाब होता है कि नहीं होता, ये आपको इस वीडियो से बिल्कुल मालूम चलने वाला है। Engine Flush किस तरह से करना चाहिए ये भी आपको मालूम चलेगा। साथ ही फ्रेंड्स, जिन्हें नहीं पता कि Engine Flush क्या होता है और क्यों करना चाहिए, तो इसके ऊपर में एक डिटेल बहुत ही बेहतरीन प्रैक्टिकल वीडियो है, लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। आप उस वीडियो को देख के जान सकते हो कि Engine Flush क्यों करना चाहिए। फिर भी चूंकि इस वीडियो में हम Engine Flush करके दिखाने वाले हैं, तो मैं आपको बहुत शॉर्ट में बता दूं कि देखो, आसान लफ्जों में कहना हो तो होता यह है कि जब हम लोग लगातार अपने बाइक या स्कूटर को चलाते रहते हैं तो इंजन के अंदर में कार्बन डिपॉजिट जमा होने लगता है, sludge का फॉर्मेशन होने लगता है, सूट का फॉर्मेशन होने लगता है। बहुत आसान लफ्जों में कहना हो तो इंजन बहुत ज्यादा गंदा होने लगता है अंदर से, जो कि इंजन का जो पार्ट्स है उनका लाइफ को कमजोर करता है, कम करता है, इंजन का लाइफ कम करता है। इसके अलावा इंजन का जो परफॉर्मेंस है, माइलेज है, पावर आउटपुट है, ये सब कम होता है। लेकिन जब हम लोग Engine Flush को करते हैं तो उससे बहुत हद तक ये जो गंदगी है वो बाहर आ जाती है, इसलिए हमें Engine Flush को करना चाहिए। अब यहाँ पे मैं आपको बताना चाहूँ कि यहाँ पे मैं जो Liqui Moly का Engine Flush शूटर है मैं इसका यूज करने वाला हूँ इंजन को फ्लश करने के लिए। वैसे बहुत से लोग केरोसिन हो गया, डीजल हो गया, तारपीन तेल हो गया, इन सबको यूज करके Engine Flush करते हैं। देखो, मैं मना नहीं कर रहा हूँ, आप उनसे भी कर सकते हो, लेकिन चूंकि ये हमेशा नहीं करना होता, 20,000, 25,000, 30,000 किलोमीटर चलाने के बाद करना होता है एक बार, तो मैं आपको रिकमेंड करूंगा कि आप देखो कोशिश करना कि जो प्रॉपर जो Engine Flush का लिक्विड होता है अगर आप उसे यूज करोगे तो वो बेहतर होता है। आपकी मर्जी, आप Liqui Moly का यूज कर लो, 3M का यूज कर लो, क्योंकि इनके अंदर में केमिकल कॉम्पोजिशन होता है जो कि ज्यादा बेहतर तरीके से काम करता है, तो आप इन्हें यूज कर सकते हो। ये आपको ऑफलाइन आसपास का जो हमारा जो शॉप है ऑटोमॉल का वहां मिल जाएगा। इसके अलावा ये ऑनलाइन भी मिल जाता है। वैसे इसका जो एमआरपी है वो दो सौ उनचास रुपये है, लेकिन ये आपको कुछ डिस्काउंट में मिल जाएगा। जो लिंक है वो मैं इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, तो आप वहां पर जाकर चेक कर सकते हो। बाकी जो बाइक है, स्कूटर है, इनके बहुत सारे जो एसेसरीज है, जो राइडिंग गियर्स है, वो भी आप चेक कर सकते हो, उनका भी लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। चलिए फटाफट से और देर नहीं करते हुए मैं फटाफट से जो Engine Flush है उसका जो प्रक्रिया है, जो प्रोसीजर है, उसे स्टार्ट करता हूं। वीडियो को बिल्कुल आप एंड तक पूरा देखना ताकि सारी बात आपको मालूम चल जाए।
साथ ही फ्रेंड्स, चूंकि चैनल पर भी बाइक का गिव अवे चल रहा है तो जिन्होंने अभी तक पार्टिसिपेट नहीं किया आप सब पार्टिसिपेट जरूर से कर ले। गिव अवे वीडियो का जो लिंक है वो डिस्क्रिप्शन और पिन कमेंट में आपको मिल जाएगा। फ्रेंड्स देखो, ये है लिक्विमोली का 80 ml का Engine Flush शूटर, ये 80 ml का, और इसमें ये साफ साफ लिखा हुआ है कि वैसे बाइक या स्कूटर जहां पे हम लोग एक लीटर से लेकर दो लीटर तक इंजन ऑयल को डालते हैं वहां पे हमें 80 ml तक ये जो Engine Flush है इसे डालना है। वैसे बाइक जहां पे दो लीटर से ज़्यादा अगर हम लोग इंजन ऑयल डाल रहे हैं, मोबिल डाल रहे हैं, तो वहां पे आप मान लो मोटा मोटी हमें सौ ml तक डालना होगा। अब देखो, इसे डालने से पहले ये बहुत बेहतर होता है कि Engine Flush करने से पहले हम लोग क्या काम करें कि हमारा जो पहले से अंदर में इंजन ऑयल डाला हुआ है इसे हम लोग हल्का सा थोड़ा सा वार्म कर ले, थोड़ा सा गर्म कर ले। तो ज़्यादा मैं नहीं करने वाला हूँ कुछ, जस्ट इसे मैं क्या करूँगा, इंजन को स्टार्ट करके जस्ट दो मिनट तक वेट करूंगा और जो हमारा इंजन ऑयल है इसे थोड़ा सा वार्म कर लूंगा। फ्रेंड्स अब मैंने क्या किया कि दो मिनट तक जो इंजन इसे वार्म किया, एक मिनट तक मैंने वेट किया ताकि जो ड्रेन होके इंजन ऑयल है वो यहाँ पे आ जाए सम्प में। अब मैं क्या करता हूँ, जो डिपस्टिक का कैप है मैं इसे खोल लेता हूँ और यहाँ से फिर मैं अभी जो हमारा Engine Flush है वो डालने वाला हूँ। तो फ्रेंड्स मैंने क्या किया कि देखो आप यहाँ, ठीक है, मैंने पूरे का पूरा जो हमारा Engine Flush है वो इसके अंदर में डाल दिया है। अब देखो इसके बाद क्या करना है कि जब एक बार Engine Flush इसके अंदर में डाला जाता है उसके बाद सिंपली जो हमारा डिपस्टिक है मैं इसे यहाँ पे पैक कर देता हूँ इस तरह से, ओके। और इससे लगाने के बाद Engine Flush इसके अंदर में चला गया है। जस्ट हम लोग क्या करना है कि बहुत से लोग पंद्रह बीस पच्चीस मिनट तक इंजन को चालू करके छोड़ते हैं, ऐसा नहीं करना है। इसे डालने के बाद जस्ट अगर आप दस मिनट तक जो हमारा आप इंजन है इसे आइडल के पोजीशन पे छोड़ देते हो, यानी कि इंजन को स्टार्ट करने के बाद जस्ट बिना एक्सेलेरेटर लिए, एक भी आपको एक्सेलेरेटर लेने की जरूरत नहीं है, जस्ट दस मिनट तक छोड़ देना। और उससे क्या होगा कि इंजन ऑयल के साथ जो हमारा इंजन फ्लक्स मिक्स हो गया है इनका सर्कुलेशन होने लगेगा इंजन के अंदर में, और उससे जो इंजन के अंदर में जितनी भी गंदगी है उसमें से मैक्सिमम गंदगी क्या होता है कि हमारा इंजन ऑयल के साथ मिक्स हो जाता है। तो अभी हम लोग यही स्टेप करने वाले हैं। मैं क्या करने वाला हूँ कि ऊपर आ जाता हूँ मैं यहाँ पे। अभी मैं क्या करता हूँ कि जो हमारा इंजन है यहाँ इग्निशन मैंने ऑन कर दिया है। टाइम यहाँ पे अभी आप देख लो यहाँ पे, ठीक है, नौ बज के उनतीस मिनट आपको यहाँ पे, ठीक है, देखने को मिल रहा है कि नौ बज के उनतीस मिनट हो गया। अब मैं करीब करीब जो हमारा उनचालीस मिनट चालीस मिनट तक, यानी कि दस मिनट तक मैं क्या करने वाला हूँ कि इंजन को जस्ट मैं ऑन कर दूंगा और अभी मैं यहाँ पे जस्ट इसे आइडल के पोजीशन पे छोड़ दूंगा, मैं बिल्कुल भी एक्सेलेरेटर नहीं लेने वाला हूँ।
फ्रेंड्स देखो अब 10 मिनट पूरे हो चुके हैं। अब मैं क्या करता हूं कि जो मैं इंजन है इसे ऑफ कर देता हूं और अब आने वाला असली मजा, क्योंकि अब हमें मालूम चलेगा कि जो Engine Flush है वो क्या सच में काम करता है। इस 10 साल पुरानी 1 Lakh Km ज़्यादा चली हुई हमारा जो बाइक है इसके इंजन से क्या निकलता है वो अब हमें मालूम चलने वाला है। तो अब मैं क्या करूंगा कि जो इंजन ऑयल है इसे ड्रेन करूंगा, इसे बाहर निकालूंगा। बिना टाइम गवाए मैं आपको फटाफट से जो इंजन ऑयल इसे बाहर निकाल के दिखा देता हूँ। अब देखो ये ड्रेन बोल्ट ऑलमोस्ट मैं बाहर कर चुका हूँ। अब यहाँ से हमारा अंदर से जो है वो इंजन ऑयल निकलने वाला है। और फ्रेंड्स है तो बिल्कुल काला, लेकिन एक्चुअली पता नहीं चल रहा कि इसके अंदर से जो हमारे कार्बन डिपॉजिट है, जो सूट्स वगैरह है या जो sludge का फॉर्मेशन हुआ होगा इतने टाइम तक, वो निकल रहा है कि नहीं निकल रहा है ये तो पता नहीं चल रहा। लेकिन हाँ काला तो बहुत ज़्यादा निकल रहा है, लेकिन कोई बात नहीं, हमारे पास जुगाड़ भी तो है। आज बिल्कुल इसे हम लोग छान के देखने वाले हैं कि इसके अंदर से जो बड़ी मात्रा में जो कार्बन डिपॉजिट वगैरह जो गंदगी है वो निकली है कि नहीं निकली है, आज हम लोग छान के इसे देखेंगे। लेकिन पहले मैं वेट करता हूँ आराम से कंप्लीटली जो हमारा इंजन ऑयल इसे मैं बाहर निकलने देता हूँ, ठीक है। और उसके बाद मैं चेक करूँगा, ये ऑलमोस्ट निकल ही चुका है, ठीक है। लेकिन आखिरी की कुछ बूंद है वो आने दो, क्योंकि हमारे यहाँ पे इंजन को फ्लश किया है तो हम कंप्लीटली कोशिश करेंगे कि ये पूरी तरह से अच्छी तरह से निकल जाए। आप देखो अभी भी ये निकल ही रहा है। ओके, थोड़ा सा और वेट करते हैं, कंप्लीटली इसे निकलने देते हैं। और मैं क्या करता हूँ कि इसे जो बाइक है हल्का सा आगे की तरफ झुका के भी निकालने की कोशिश करता हूँ, ताकि अगर थोड़ा बहुत पोर्शन में रह गया हो तो वो भी निकल जाएगा। तो मैं वो भी काम कर लेता हूँ। फ्रेंड्स जो इंजन ऑयल है ये पूरा बाहर निकल चुका है। जो ड्रेन बोल्ट मैंने निकाला था वो मैंने वापस भी लगा दिया। चलिए अब हम लोग चेक करते हैं, ठीक है। अब हम लोग देखने वाले हैं कि ये जो हमारा इंजन ऑयल बाहर निकला Engine Flush के साथ मिलके, इसमें कितनी ज़्यादा गंदगी है। सबसे पहले अगर ऊपर से आप देखोगे, यहाँ पे ऊपर से देखोगे तो आप देख सकते हो कि ये एक्चुअली काला तो है, लेकिन जो नॉर्मली हम लोग इंजन ऑयल को ड्रेन करते हैं ये बिल्कुल उससे अलग दिखाई दे रहा है, ये सेम उस तरह का नहीं दिखाई दे रहा है। एक बार यहाँ से देखा जाए अगर तो आपको मालूम चलेगा, ठीक है, नीचे में बहुत सारे जो पार्टिकल्स है वो यहाँ पे बैठ रहे हैं जो मैंने चेक किया है। और एक बार, ठीक है, यहाँ पे अच्छी तरह समझने के लिए मैं क्या करता हूँ, पर इसे मैं आपको दिखाता हूँ कि इसमें गंदगी है कि नहीं, क्योंकि ये बिल्कुल अलग दिखाई दे रहा है। नॉर्मल इंजन जब हम निकालते वो ऐसा नहीं दिखाई देता है। एक बार चलिए एक बार हाथों में लेके देखते हैं, ये देखो आप, ठीक है, आप साफ साफ देख सकते हो कि हालांकि मुझे फील भी हो रहा है कि जो थोड़ा बहुत कार्बन डिपॉजिट, जो sludge होता है, जो गंदगी होता है, ये हमारा जो ये इंजन ऑयल है इसमें घुल सा गया है, ठीक है, ये इसमें घुल गया है। यानी कि जो हमने Engine Flush को किया है कहीं ना कहीं इससे जो इंजन के अंदर में गंदगी है वो साफ़ तो हुई है, ठीक है, ये बिल्कुल साफ़ हुई है और इसे मालूम भी चल रहा है, ठीक है। हालांकि ये इंजन में पूरी तरह से मिक्स हुआ है, लेकिन जब मैं इस तरह से उंगलियों को अपना कर रहा हूँ, ठीक है, तो मुझे ये लग रहा है कि थोड़ा बहुत जो आप बोल सकते हो जो गंदगी होता है, कीचड़ टाइप का होता है, वो इस तरह का यहाँ पे फील हो रहा है।
ये बिल्कुल फील हो रहा है, यानी कि इसने गंदगी तो किया है, आसानी से चिकनाहट जो होना चाहिए वो नहीं हो रहा है, आसानी से चिकनाहट के साथ मेरा जो उंगली है वो स्लिप नहीं कर रहा है, यानी कि कहीं ना कहीं ये बिल्कुल गंदगी तो किया है। अब थोड़ा सा हम लोग चेक करने के लिए, एक्स्ट्रा क्लियर जाने के लिए मैं अभी यहाँ पे क्या करने वाला हूँ, ये जो छन्नी है अब मैं इसे छान के देखता हूँ कि क्या सच में कुछ बड़े जो गंदगी है, ठीक है, जो डिपॉजिट वगैरह है, क्या वो इसमें आता है या बिल्कुल नहीं आता है, वो भी हमें मालूम चल जाएगा। तो मैं इसे चेक कर लेता हूँ। तो फ्रेंड देखो यहाँ पे मैंने पूरी तरह से इसे छान दिया है, हालांकि साफ साफ विजिबल है कि यहाँ पे वैसा कोई बड़ा पार्टिकल तो नहीं है, लेकिन थोड़ा बहुत पार्टिकल देख सकते हो आप यहाँ पे, ठीक है, ये निकलता हुआ आपको यहाँ पे दिखाई दे रहा है। इस तरह के और भी यहाँ पे हैं, और जो छन्नी है इससे जो छोटा पार्टिकल होगा वो ऑब्वियस सी बात है इसके अंदर में चला गया। तो वैसे लेकिन ये आप देख सकते हो कि यहाँ पे पार्टिकल्स आपको दिखाई दे रहे हैं, यानी कि जो हमने इंजन को फ्लश किया है कहीं ना कहीं उससे जो गंदगी वगैरह है ये आपको साफ दिखाई दे रही है। मैं आपको फोकस करके दिखा देता हूँ, ठीक है। इस तरह के कुछ पार्टिकल्स ऑलरेडी जो हमारा छन्नी है इसके अंदर में आपको देखने को मिलेगा। ये देखो बड़े बड़े पार्टिकल्स भी हैं, तो इसलिए मैंने छान के देखा कि कोई बड़ा पार्टिकल इसमें आया कि नहीं आया है। एक्चुअली इस तरह का जो कार्बन डिपॉजिट होता है, जो सूट वगैरह होता है, जो sludge होता है, वो इसमें हमारा जो इंजन इसमें घुल जब मिल जाता है, वहाँ पे जमा हो जाता है। तो Engine Flush करने से ये क्या होता है कि ये बाहर निकल जाते हैं और इसमें से बहुत सारे ऐसे पार्टिकल्स हो जाते हैं कि जब हम लोग Engine Flush को कर रहे होते हैं तो हमारा जो इंजन ऑयल है इसमें मिल जाता है, इसमें घुलता जाता है, तो वो छानने से नहीं दिखेगा, लेकिन कहीं ना कहीं Engine Flush करने के बाद जो गंदगी है वो देखने को मिल रही है, यानी कि इंजन जो है वो अच्छी तरह से साफ भी हो गया है। फ्रेंड्स Engine Flush करने के बाद जस्ट हमें क्या करना होता है कि हमें जो फ्रेश इंजन ऑयल है वो इंजन के अंदर में डालना होता है। लेकिन मैं आपको रिकमेंड करूंगा कि अगर आपके बाइक वगैरह में जो हमारा ऑयल फिल्टर और जो ऑयल स्ट्रेनर अगर उसे यूज़ किया गया है तो Engine Flush करने के बाद जो हमारा फिल्टर है, जो स्ट्रेनर है, इससे भी आप जरूर से चेंज कर लें, क्योंकि वहाँ पर बहुत ज़्यादा गंदगी जाके जमा हो जाती है। तो आप engine oil plus oil filter strainer इसे भी चेंज कर ले। हालांकि यहाँ पर मैं अभी जो हीरो कंपनी का ओरिजिनल वाला है ये यूज़ करने वाला हूँ इंजन ऑयल, क्योंकि ये जो गाड़ी का ऑनर है इनका साफ कहना था कि भाई मेरे बाइक में हीरो वाला ही डालना, तो मैं ये डाल दूंगा। हालांकि हीरो बजाज इनका जो टीवीएस का अपना इंजन ऑयल होता है ये भी बेहतर क्वालिटी का होता है, आप इसे भी यूज़ कर सकते हो। इसके अलावा अगर आप बाहर से मंगवाना चाहोगे तो मैं आपको रिकमेंड करूंगा आप मोटुल का डाल सकते हो, उसका जो लिंक है वो आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। तो फटाफट से मैं क्या करता हूँ कि जो इंजन ऑयल है इसे इसके अंदर में डाल लेता हूँ। तो फ्रेंड जो फ्रेश इंजन ऑयल है वो मैंने इसके अंदर में डाल लिया है और इसके साथ ही जो हमारा Engine Flush का जो प्रोसीजर है ये हमारा कंप्लीट हो चुका है। तो फ्रेंड्स इस वीडियो में दी गई जानकारी मुझे उम्मीद है कि आपको पसंद आई होगी। वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक और शेयर जरूर कर दे। वीडियो के बारे में और चैनल के बारे में अपनी राय आप मुझे कमेंट करके जरूर बताएं। साथ ही फ्रेंड्स रिसेंटली मैंने दो अलग अलग चैनल बनाए हैं, एमटीएच शॉर्ट्स के नाम से और एमटीएच राइडिंग एंड रिव्यू के नाम से। इस वाले चैनल में आपको गाड़ियों की जो जानकारी है वो आपको शॉर्ट्स के जरिए मिलने वाला है और इस वाले चैनल में जो राइडिंग ब्लॉग हो गया, राइडिंग टिप्स हो गया, इसके अलावा जो नई गाड़ियों का रिव्यू वो सब मिलने वाला है। दोनों ही जो चैनल है उनका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिलेगा, तो आप इन दोनों चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को जरूर से दबा दें। साथ ही अगर अभी तक आपने इस MECHANICAL TECH HINDI चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो इसे भी आप चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को दबा दें। मिलते हैं अगले वीडियो में। Thanks for watching this video. Good bye.